दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे brahmos missile के बारे में, यानी brahmos missile कैसे काम करती है। दोस्तों, आपको बता दें कि आज तक दुनिया में सबसे तेज़ स्पीड में चलने वाली मिसाइल अगर कोई है तो है ब्रह्मोस। ब्रह्मोस की मिसाइल जो स्पीड इतनी तेज़ होती है कि इसको कोई एयर डिफेंस सिस्टम जो है कि मार के गिरा नहीं सकता। इस मिसाइल को अगर डिटेक्ट भी कर ले तो उसको मारकर गिरा नहीं सकता, क्योंकि इसकी स्पीड जो है कि बहुत ही ज़्यादा होती है। ठीक है, तो इसका जो खासियत है वो है इसका इंजन। इसका इंजन का जो है बनावट ऐसी है कि इस बहुत ही स्पीड में जो है कि चलती है। इसका इंजन बनाने के लिए जो है कि बहुत ज़्यादा जो है कि समय लगी है भारतीय वैज्ञानिकों और रूस के वैज्ञानिकों, क्योंकि रूस और भारत ने मिलकर इस मिसाइल को डेवलप किया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि एक जो है कि चित्र बना हुआ है मिसाइल का। अब यहाँ पे आपको बता दें कि पहले इस मिसाइल में जो है कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दो चीज़ का इस्तेमाल किया जाता था। तब यहाँ पर जो इसकी स्पीड होती थी वो सब सोनिक स्पीड होती है। किसकी? सब सोनिक की। ठीक है, सब सोनिक स्पीड होती है। आपको बता दें कि जो हवा की गति से धीमी स्पीड में चले उसे हम सब सोनिक बोलते हैं। इसका कारण था यहाँ ऑक्सीजन। अब किसी भी चीज़ पे अगर हम लोड ज़्यादा रखेंगे, वेट रखेंगे, तब उसकी स्पीड जो है कि कम हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन, इसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दोनों इस्तेमाल किया जाता था यहाँ पर, तो इसकी जो है कि स्पीड कम हो जाती थी, सब सोनिक स्पीड की जो है कि तेज़ भागती थी। तो यहाँ पर वैज्ञानिकों ने इसमें एक बदलाव किया, इसमें हम ऑक्सीजन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि जो वायुमंडल में उपस्थित हवा है उसका इस्तेमाल करके हम इस मिसाइल को बनाएंगे। तो यहाँ पे आपको बता दें कि दो तरह के जो है कि इसमें इंजन लगा है दो चरण में। एक है सॉलिड रॉकेट बूस्टर, यानी जो बारूद जो होती है सॉलिड, ठीक है, उसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरे चरण में इस्तेमाल किया जाता है लिक्विड रॉकेट ramjet इंजन का। तो यहाँ पे आपको बता दें कि पहले इसमें जो है कि लगाया जाता है सॉलिड फ्यूल, यानी बारूद लगाया जाता है पहले इसको। और यहाँ पर जो है कि हाइड्रोजन का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है। यहाँ पे एक हाइड्रोजन का जो टैंक होता है यहाँ पे भरा जाता है ईंधन, ठीक है। अब यहाँ पर जो है कि पहले तो ऑक्सीजन का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब इसको बाहर जो वायुमंडल में उपस्थित हवा है उसके द्वारा इसको चलाया जाता है ताकि इसका वेट कम हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर एक लगा दिया जाता है डिफ्यूज़र, ठीक है, डिफ्यूज़र लगाया जाता है यहाँ पर, डिफ्यूज़र सिस्टम, डिफ्यूज़र सिस्टम ये है, ठीक है, डिफ्यूज़र सिस्टम यहाँ पर लगा दिया जाता है। अब इससे ये होता है कि जो इसका अगला हिस्सा है वो हवा जो है कि वायुमंडल में जो हवा होती है उसको जो है कि खींचता है, उसको खींच कर इसको अंदर जो है कि यहाँ पे लाता है। अब आपको बता दें कि अब यहाँ से तो हवा ये जो है कि हवा बहुत तेज़ से जो है कि अंदर आती है, लेकिन इसको अंदर जाने की यहाँ जो है जगह बहुत कम होती है। तो अब इससे ये होता है कि जब कोई चीज़ की जगह कम हो जाने के लिए तो यहाँ इसकी स्पीड ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। आप समझ रहे होंगे, अगर यहाँ से हवा ज़्यादा है और निकलने का रास्ता यहाँ कम है तो इसकी जो प्रेशर है बहुत ज़्यादा तेज़ होगा, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे यहाँ पर जो है कि हवा यहाँ से आती है डिफर यूजर सिस्टम के द्वारा। अब यहाँ पर हाइड्रोजन है, ठीक है। अब हाइड्रोजन है और यहाँ पर एक लगा होता है कम्बेशन चैम्बर, ठीक है, कम्बेशन चैम्बर लगा होता है। इसका काम होता है यानी जलाना, यानी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को जो मिश्रण है उसको जलाना। अब यहाँ पे आपको बता दें जो हाइड्रोजन है, अब यहाँ पे हाइड्रोजन है और जलना जलाने वाला भी है। अब केवल ज़रूरत है ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन हम आगे से लेते हैं, जो वायुमंडल की हवा होती है उसको हम लेते हैं। जब यहाँ पर ऑक्सीजन आती है तब ये बहुत तेज़ी से जलने लगती है। अब यहाँ भी ये है कि जितना स्पीड में जो है कि ये जाएगी उतना स्पीड से इसके अंदर हवा जो है कि प्रेशर से जाएगी उतना ही तेज़ स्पीड में जाती है। अब लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत इसको ये है कि इसको जो है कि इंजन चलाने के लिए, जो ramjet इंजन है उसको चलाने के लिए यहाँ पर सब सब सोनिक जो है कि स्पीड चाहिए, ठीक है। जब तक सुपरसोनिक स्पीड में नहीं जाता है तब तक इसका इंजन जो है कि ramjet चालू नहीं होगा। तो उसके लिए इन्होंने जो है कि सॉलिड ईंधन का उपयोग किया, यानी जो बारूद होती है पहले वो जलेगी, तब जो है कि सुपरसोनिक स्पीड पकड़ेगी, उसके बाद जो है कि ये जो ramjet इंजन है, जो ramjet इंजन है ये काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो यहाँ बारूद जलती है बहुत तेज़ी से, जो बारूद होती है उसके पे कोई कंट्रोल नहीं होता है, बहुत ही तेज़ी से जो है कि जलाता है। यानी जब तक यहाँ बारूद रहेगी तब तक बहुत ही ज़्यादा स्पीड रहती है, तब जो है कि इसकी हो जाती है सुपरसोनिक स्पीड। जैसे सुपरसोनिक स्पीड होती है ये जो है कि ramjet इंजन काम करना यहाँ पर शुरू कर देता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है कि ये ramjet इंजन काम करता है। हाइड्रोजन इसके अंदर भरा होता है ईंधन, और ऑक्सीजन जो है कि वायुमंडल से ले लेता है, तब इसका जो है कि वेट बहुत कम रहता है इस मिसाइल का, और ये बहुत ही तेज़ी से स्पीड से जाती है, जिसकी स्पीड है मैक, मैक तीन, ठीक है, यानी हवा के, हवा से तीन गुना ज़्यादा। अगर जैसे हवा है, अगर जा रही है, जैसे हवा है, हवा से अगर कोई तीन गुना स्पीड में जाए तो उसको हम बोलते हैं हवा से, यानी हवा से तीन स्पीड में जा रही है तो यानी सुपरसोनिक स्पीड हो जाती है। अगर हवा से अगर कोई तेज़ स्पीड में जाता है तो उसको हम सुपरसोनिक बोलते हैं, ठीक है। तो सुपरसोनिक स्पीड से जो है जाती है, यानी हवा से तीन गुना ज़्यादा स्पीड में जाती है। तो इसका कारण है कि कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम इसको डिटेक्ट नहीं कर पाता है। अब डिटेक्ट भी कर ले उससे पहले जो है कि अपने टारगेट को ये ख़त्म कर सकती है। अब इसकी एक खासियत है, मान लीजिए कि यहाँ पर कोई पहाड़ी एरिया में अगर किसी को टारगेट को ख़त्म करना हो तो इससे बहुत ही आसान से जो है कि इसमें ख़त्म किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर कंट्रोल सिस्टम लगा रहता है। यहाँ पर बैठ के कंट्रोल रूम से इसको कंट्रोल करके आप अपने टारगेट को जो है कि ख़त्म कर सकते हैं। यहाँ पर इसमें जो है कि परमाणु जो है कि बम का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी परमाणु बम अगर यहाँ पर लगा दें तब ये जो है कि ले जा सकती है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि कैसे जो है कि ramjet इंजन काम करता है और इसका जो मिसाइल है brahmos missile का जो है कि इंजन कैसे काम करता है। अब यहाँ पे आपको बता दें अभी कुछ दिन पहले जो है कि इंडिया से एक मिसाइल जो है ब्रह्मोस पाकिस्तान में जो है कि छोड़ दी गई थी। बस ये टेस्टिंग चल रही थी, बता दी भाई गलती से गलत फहमी से जो है कि मिसाइल चली गई, लेकिन उस टेस्टिंग की गई थी देखते ही कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम इसको पकड़ पाता है कि नहीं। लेकिन पाकिस्तान के पास ऐसे कोई एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है जो brahmos missile को जो है कि डिटेक्ट कर ले। तो वहाँ पर जाकर ये खाली थी, इसमें कोई भी जो है कि वारहेड नहीं था, जिसकी वजह से वहाँ कोई नुकसान नहीं हुआ था। ठीक है, तो आज तक दुनिया में कोई भी इसकी जो है कि जो है कि स्पीड इसके मुकाबला करने वाली कोई भी मिसाइल नहीं है। इसको इंडिया और रसिया ने मिलकर बनाया है, जिसका जो है कि अधिकार पचपन परसेंट अधिकार जो है कि इंडिया का है और पैंतालीस परसेंट अधिकार रूस का है। यानी रूस का पैंतालीस परसेंट इस पर अधिकार है और पचपन परसेंट जो है कि इंडिया का अधिकार है इस मिसाइल में, क्योंकि दोनों ने मिलकर डेवलप किया है। तो इसको जो।